कहिए कैसे हैं आप? नई नवेली बहू ससुराल में कैसे रहे? आंखों में ढेरों सपने सजोए जब एक लड़की अपने पिया के घर पहली बार जाती है तो उसके अंदर ना मिक्स सी फीलिंग्स चल रही होती हैं। उसके दिल में, उसके दिमाग में क्या, एक तो वो घर से विदा होके आई है, वहाँ की यादें, अपने घर की, अपने बचपन की, अपने मम्मी पापा की बहुत सारी यादें वो उसको उदास कर रही हैं। वहीं एक तरह से खुशी है उसको, नई यात्रा, नया जीवन उसका शुरू हो रहा है, उसके लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है वो। और एक जो उसके अंदर डर है, भय है, नर्वस है, वो थोड़ी सी ना उसके पेट में बटरफ्लाइज कूद रही हैं, क्या कि उसको थोड़ा सा लग रहा है कि जिस घर में मैं जा रही हूँ कैसा होगा माहौल, कैसे होंगे लोग, क्या मैं एडजस्ट हो जाऊंगी ना, क्या मैं सभी को खुश रख पाऊंगी ना, क्या सभी मुझसे खुश रहेंगे ना, क्या सब ठीक होगा ना। बहुत सारी फीलिंग्स के साथ वो उस घर में जाती है। पर सब कुछ ठीक नहीं, सब कुछ बहुत अच्छा हो सकता है, बहुत ही अच्छा हो सकता है अगर कुछ बातों का ख्याल रखा जाए। अब वो बातें क्या हैं एक नई नवेली बहू के लिए कि किन बातों का ध्यान रखे, ससुराल में कैसे रहे, वही मैं आज आपको बता रही हूँ सात बातें। सबसे पहली बात तो ये कि ससुराल जाने से पहले ना थोड़ा सा वो होमवर्क करके जाए, थोड़ी सी रिसर्च करके जाए, क्या कि जैसे हस्बैंड हैं उसके, होने वाले हस्बैंड हैं, उनकी क्या लाइकिंग्स हैं, क्या डिसलाइकिंग है, खाने में क्या पसंद है, कौन सा कलर अच्छा लगता है, ऐसे इन लॉज जो भी उस फैमिली में रहते हैं भी उनकी क्या पसंद है, क्या नापसंद है, वो कितने बजे उठते हैं, कितने बजे सोते हैं, मतलब अलग अलग चीज़ें जो कि इम्पॉर्टेंट हैं। या फिर जैसे उनके डेट ऑफ बर्थ या मैरिज एनिवर्सरी, वो पता लगा के जाए, मतलब उसको पता हो। उससे क्या होगा, जब हमें ये पता होगा कि ये ये चीज़ें हैं, ये ये चीज़ पसंद करते हैं, तो एक तो इजी रहेगा जब वो उस घर में जाएगी, उसके लिए इजी रहेगा। दूसरा, वो सब इम्प्रेस हो जाएंगे, इम्प्रेस हो जाएंगे तो वो खुश हो जाएंगे। यही तो चाहते हैं हम कि खुश रहे वो, तो माहौल बहुत अच्छा बन सकता है। थोड़ी सी डर, थोड़ा सा घबराहट कम हो सकती है। अब आती है दूसरी बात, मान के चलिए कि वो इन लॉज हैं, उसके जो हस्बैंड हैं, उनके पेरेंट्स हैं, उनसे बहुत रिस्पेक्टफुली बात करनी है, बहुत आदर सम्मान के योग्य हैं, उनसे ठीक वैसे ही बात करनी है। हाँ, मुश्किल होता है भाई, हम बचपन से जिसको अपने मम्मी पापा कह रहे हैं उनके साथ साथ किसी और को भी मम्मी पापा कहना थोड़ा सा थोड़ा सा लगता है, कई बार आंटी अंकल ही निकल जाता है मुंह से, मतलब एकदम से यूज टू नहीं होते ना, थोड़ा सा अजीब सा भी लगता है, पर वो बहुत जल्दी सेट हो जाता है, मतलब वो वाकई में वो ऑटोमेटिकली सेट हो जाता है।
मम्मी जी, डैडी जी, इस तरह से करके बहुत जल्दी सेट हो जाता है। पर ज़रूरत क्या है कि वो आपके इन लॉज हैं, आपके पापा मम्मी जैसे हैं, उनको अच्छे से प्यार से रिस्पेक्टफुली बात करनी है। अब आती है तीसरी बात, हर फैमिली की अपनी ट्रेडिशंस होती हैं, उनकी रिस्पेक्ट करनी है, उन ट्रेडिशंस की रिस्पेक्ट करनी है। देखिए, जब शादी के शुरू शुरू में तो बहुत ज़्यादा जैसे होता है ना कि कोई भी त्यौहार है या कोई भी व्रत है तो बहुत ज़्यादा अच्छे से मनाया जाता है, तो उनकी जो उनकी ट्रेडिशंस हैं उसकी रिस्पेक्ट करनी है। कई बार क्या होता है कि हमें नहीं अच्छा लग रहा या हम नहीं कर सकते, तो क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं कि ये क्या है, या कंपैरिजन कर रहे हैं, हमारी फैमिली में तो ऐसा नहीं होता, यहाँ पे पता नहीं क्यों होता है। तो इस तरह ना करके देखिए, कोई चीज़ नहीं क्लियर हो रही तो सीधी सी बात है कि या तो हस्बैंड से बात की जाए या फिर मदर इन लॉ से कि ये कैसे हो रहा है, मुझे समझ नहीं आ रहा। और अगर नहीं करना चाहते तो उनको बोल दीजिए, अपनी प्रॉब्लम बताइए पर कि ये मेरे से नहीं हो पाएगा और क्यों नहीं हो पाएगा, मतलब कोई सही रीज़न होना चाहिए कि आप इसको नहीं कर पा रहे, जो भी उनकी ट्रेडिशंस है उसको अगर आप फॉलो नहीं कर पा रहे। पर अगर आप इस तरह से बोलेंगे कि क्या फालतू की चीज़ है, बेकार है, तो इससे ना नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है। हमने ये थोड़ी ना करना है, हमने तो बिल्कुल पॉजिटिविटी लेके आनी है वहाँ पे, मतलब हम भी खुश रहें, हमारे साथ साथ हम दूसरों को भी खुश रखें, हमें ये करना है। तो एक हो गई ये बात। अब आता है नेक्स्ट पॉइंट। चौथी बात ये कि कई बार ये भी होता है कि इन लॉज साइड को खुश करने के लिए, इम्प्रेस करने के लिए ना ओवर करने लगते हैं, बहुत ज़्यादा अपने से ऊपर होके काम करने लगते हैं। जैसे सुबह सुबह जल्दी उठ जाना, देर रात तक काम करना, मतलब इस तरह से ओवर करने लगते हैं। फिर बाद में यही चीज़ प्रॉब्लम क्रिएट करती है। मैं ना आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल बताती हूँ। असल में क्या हुआ कि थोड़े टाइम पहले ही एक लेडी का मैसेज आया, ये यूट्यूब पे जैसे आप लिखते होते हैं, तो उन्होंने अपनी प्रॉब्लम शेयर की कि अभी एक साल भी नहीं हुआ और बहुत टेंशन हो गई। तो जब मैंने उनसे पूछा कि क्या हुआ था, जो उसने बताया उसके हिसाब से यही पॉइंट एकदम परफेक्ट बैठता है। कैसे कि जैसे वो शादी होके आई तो बहुत काम करने लगी, बहुत काम कैसे कि सास के उठने से पहले ही वो उठ जाती, घर ठीक कर लेती, सफाई भी कर लेती, अच्छा फिर ब्रेकफास्ट की भी तैयारी कर लेती। वो बहुत ओवर होके काम कर रही थी। उसको सास, उसको ससुर सब बोलते थे कि अरे थोड़ा सा आराम कर लो, ज़्यादा मत करो, पर वो करती रहती, सबका ख्याल रखती थी। फैमिली में दो लोग और थे, सबका ख्याल रखती थी। और जैसे कोई गेस्ट भी आया तो फटाफट पानी चाय लेके आना, उनके साथ बैठना, उनसे बातें करना, मार्केट जाना हो तो सबसे पहले उसी ने जाना, मतलब वो सब काम कर रही थी, बहुत अच्छे से कर रही थी, सब खुश थे।
फिर क्या हुआ, पाँच महीने बाद वो प्रेग्नेंट हो गई। अब प्रेग्नेंट हो गई, उसका मन नहीं करता था सुबह सुबह बिस्तर छोड़ने का, मतलब उसको ना बॉडी में थोड़ा सा फैटीग, थोड़ा सा आलस रहने लगा, तो वो उठ नहीं पाती थी। तो जो फैमिली मेम्बर्स थे उनकी एक्सपेक्टेशंस तो वैसी बनी रही कि ये काम क्यों नहीं कर रही, आज ये सुबह जल्दी क्यों नहीं उठी, आज इसने सुबह उठ के मोटर क्यों नहीं चलाई, आज टंकी तो खाली है। मतलब इस तरह की छोटी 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 बातें इतनी ज़्यादा होने लगी। वो अपनी प्रॉब्लम कह नहीं पाई कि मेरे साथ ये प्रॉब्लम है कि भाई मेरा मन नहीं करता या ऐसा लेटे रहने का मन करता है, शरीर में सुस्ती सुस्ती रहती है, उधर से वो नाराज़ रहने लगे। तो वही मैं कह रही हूँ कि देखिए, काम बिल्कुल करना है, कोई काम कर रहा है उसकी बढ़कर मदद भी करनी है, ऐसा नहीं है कि बैठे रहना है, पर ओवर नहीं करना। जो गलती हम कर जाते हैं ना इम्प्रेस करने के चक्कर में, अब इसके साथ ये प्रॉब्लम हुई ना, तो हम किसी के और के एग्जाम्पल से सीख लेना। हम हमारे साथ ये बात हो फिर क्या फ़ायदा हुआ ना, फिर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। इसलिए हम दूसरे के एग्जाम्पल से सीख लें। और ठीक है, हमने काम करना है, हमने बहुत काम करना है, पर ओवर नहीं करना, बस इस चीज़ का ध्यान रखना है, क्योंकि फिर उनकी एक्सपेक्टेशंस बढ़ जाएंगी, आप उसको पूरा नहीं कर सकेंगे, फिर घर में डिफरेंसेस आने शुरू हो जाएंगे। पहले तो बड़ा करती थी, अब क्या हो गया, अब तो इसके नखरे ही हो गए, अब पता नहीं किससे बात करने लगी, मतलब फिर वो नेगेटिविटी नेगेटिविटी आती जाती है। इसलिए अब आता है फिफ्थ पॉइंट, रिश्तों को समझने की कोशिश करनी है और अपनी समझ से काम लेना है। एक तो जो सबसे बड़ी बात खराब जो लगती है ना, वो ये कि स्टीरियोटाइप होते हैं। स्टीरियोटाइप वही घिसा पिटा रिकॉर्ड बजे जा रहा है कि सास तो होती ख़राब है, सास नंद मिलके बहू को बहुत तंग करती हैं, ताने देती हैं, अपमानित करती हैं। मतलब ये सोच हमारी सदियों से चली आ रही है। तो इस सोच से बाहर निकल के देखिए, जब एक लड़की नए घर में जाती है शादी होने के बाद, तो नई ज़िंदगी शुरू हो रही है ना, तो सोच भी तो नई लेके जाए ना। क्यों वो पुराने ढर्रे पे चली जा रही है, वो वैसे ना हो तो, वो अच्छे हो तो। तो इस नेगेटिविटी को निकाल दीजिए और अपने दिमाग से, मतलब इस फैमिली में क्या चीज़ मैं करूं, ये नहीं है कि मेरी मम्मी ऐसे करती थी मैंने ऐसे करना है, मेरी दादी ऐसे करती थी मुझे भी ऐसे करना चाहिए, ऐसे नहीं, इस फैमिली में मुझे क्या करना है। ये आपका घर है, ये आपका परिवार है, इसको आपने सहेज के रखना है। तो इसके लिए देखिए, जैसे कि डिफरेंट ओपिनियंस हो जाते हैं। मान लीजिए हस्बैंड से कोई बात हो गई, कुछ मतलब जैसे किसी पार्टी में जा रहे हैं, वो बोल रहे हैं ये साड़ी पहनो, आपका मन है दूसरी साड़ी पहनने का, या घर में गेस्ट आ रहे हैं तो सासू माँ बोल रही है कि आज ये बनेगा, आपका मन है कि दूसरी चीज़ बने, तो डिफरेंट ओपिनियंस हो जाते हैं, तो वो रिजॉल्व कर लेने चाहिए आपस में ही बैठ के। ये नहीं है कि जैसे जो बहू है वो फिर अपने पड़ोसन को बता रही है या अपनी मदर को फ़ोन करके बता रही है कि आज तो ऐसे ऐसे बात हो गई, इसका कोई फ़ायदा ही नहीं है। आप आप घर में बैठे हैं, आप अपने हस्बैंड से या अपनी मदर इन लॉ से उस बात को क्लियर कीजिए। देखिए, बात करने से ही बात बनती है, नहीं तो फिर बातें बनती हैं। बाहर करेंगे ना, ये घर की चार दीवारी से बाहर बात जाएगी ना, फिर सब गड़बड़ है।
कोई फ़ायदा नहीं है। मतलब कोशिश ये करनी चाहिए कि यहीं की बात यहीं सुलटा ली जाए। और एक चीज़ का और ध्यान रखना है, जैसे घर में देवरानी है या जेठानी है या नंद है, उससे इतने ज़्यादा घुल मिल गए, इतने ज़्यादा घुल मिल गए कि सारी अपनी बातें, अपने सीक्रेट्स सब उसको बता दिए। कुछ बातें ऐसी भी बता दी जो नहीं बतानी चाहिए थी। जैसे मान लीजिए उसको सास की कोई बात अच्छी नहीं लगी कि ये तो बड़ी तेज़ सी है या बड़ी अपने आप को समझती है, कुछ भी ऐसा बातों बातों में कह दिया, उसकी इंटेंशन ये नहीं थी कि वो बुराई कर रही है। अब नंद ने ये बात अपनी जाके मम्मी को बता दी, फिर क्या होगा? तो बहुत ज़्यादा भी मिक्स नहीं होना चाहिए और ये भी नहीं होना चाहिए कि अपने कमरे में ही बैठे हैं। भाई सुबह उठे, ब्रेकफास्ट किया, अपने कमरे में आके बैठ गए, शाम को फिर चाय पी, फिर अपने कमरे में आके बैठ गए, किसी से मिलना नहीं, जुलना नहीं, बात नहीं करनी, तो इतना भी नहीं होना चाहिए। अपनी बाउंड्री सेट कीजिए। देखिए अब ना आपकी भूमिका चेंज हो गई है, अब आप एक मैच्योर लेडी हैं, एक समझदार लेडी हैं, अब आपके ऊपर बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं और उनको आपने बहुत अच्छे से कूलली, पेशेंटली उनको सुलझाना है। हाँ ये ठीक है, बात एक्सपीरियंस से आती है, पहले दिन जाके कोई एक्सपर्ट नहीं हो जाएगा, पर अगर हमारे प्रयास पॉजिटिव होंगे तो सब पॉजिटिव होता जाएगा। हम सोच ही नेगेटिव लेके जाएंगे फिर कैसे बात बनेगी। अब आता है सिक्स पॉइंट, इन लॉज की केयर करनी है। केयर कैसे कि जैसे उनके साथ टाइम स्पेंड करना है। टाइम जैसे कि मान लीजिए एक साथ, जैसे मान लीजिए टीवी देख रहे हैं तो सेम सीरियल पसंद है, दोनों मिलके देख रहे हैं, बहुत अच्छा लगता है। जैसे मान लीजिए सब्जी काट रहे हैं, खाने की तैयारी कर रहे हैं, सब्जी काट रहे हैं, तो कॉमन इंटरेस्ट की बात है, ऐसी बात ना हो जिससे थोड़ी सी तल्खी आ जाए बाद में। कॉमन इंटरेस्ट हो, जैसे बहू उनसे उनके एक्सपीरियंस पूछ सकती है, भाई आप शादी होके आए थे, आपके क्या क्या एक्सपीरियंस हैं, या वो अपने बता सकती है। मतलब आपस में बातें करनी है, किसी और की बातें नहीं करनी, अपनी बातें करनी है। या आपने उनसे एडवाइस लेनी है कि कल पार्टी में जाना है, आप मेरे को गाइड करो कि मैं कौन सी साड़ी पहनूं, तो उनको अच्छा लगेगा। या मैं घर जाना चाह रही हूँ, मैं कब जाऊँ आप बता दो, तो उनको अच्छा लगेगा। इस तरह से टाइम स्पेंड करके उनसे बातें करनी है। फिर अगर हस्बैंड अपने पेरेंट्स की केयर करते हैं, मान लीजिए एक ही घर में रहते हैं, पेरेंट्स भी हैं और बेटा बहू भी रहते हैं, तो कई बार क्या होता है कि जैसे बेटे ने आधा घंटा पौना घंटा अपने पेरेंट्स के पास लगाया, भी उनसे बातचीत की, उनको दवाई दी, उनके साथ थोड़ी देर बैठा, तो जो बहू है उसको अच्छा नहीं लगता, क्या है आप तो उनके साथ बैठे रहते हो, ये क्या मतलब हुआ, मेरे साथ बैठना चाहिए। तो ऐसा ना करके उसको भी हेल्प करनी चाहिए, मतलब कि उसको सपोर्ट करना चाहिए कि हाँ वो अगर पेरेंट्स को दवाई दे रहे हैं तो वो भी साथ में खड़ी रहे, वो कुछ बात कर रहे हैं तो वो भी साथ में खड़ी रहे, उनकी सपोर्ट बने, बजाय मूड ऑफ करने के या कमरे में अपना जाके भड़ाम से दरवाज़ा बंद करने के कि आप तो वहीं पे रहते हो, आप तो वहीं बैठो, तो ये चीज़ नहीं करनी। और दूसरी बात कि हस्बैंड अगर बिजी रहते हैं अपने ऑफिस के काम में और वो ध्यान ही नहीं दे पा रहे, सारा ध्यान आप रख रहे हैं, मतलब एक बहू रख रही है सारा ध्यान, तो उसको चाहिए कि वो अपने हस्बैंड को कहे कि आपको भी ध्यान रखना चाहिए, आपको भी उनके साथ बैठना चाहिए, आपको भी कुछ देर बातें करनी चाहिए उनके साथ। और इस चीज़ को इंश्योर करे कि वो कर भी रहे हो। मतलब खाली बोलना से बोलने से नहीं बात बनेगी कि हाँ आप भी करो, आपको करना चाहिए, फिर बात ख़त्म। नहीं, वो करें भी। वो ऑफिस से जब आए तो आधा घंटा पेरेंट्स के साथ बैठे ही बैठे। कई बार क्या होता है कि पेरेंट्स को, इन लॉज को ये लगता है कि लड़के की शादी हो गई, बस अब तो हो गया, अब तो वो बेटा भी पराया हो गया। तो ये जो उनके मन में फीलिंग है ना, इसको निकालना है, इसको ऐसे निकालना है कि आप दोनों ख्याल रख रहे हैं। इस बहू ने तो मेरे बेटे को मेरे से दूर नहीं किया, दोनों ही ख्याल रख रहे हैं मिलके, बल्कि बहू तो ज़्यादा रख रही है। पड़ गया ना फर्क, यही बात है। अब आता है सेवेंथ पॉइंट। देखिए कहने को ये वाला पॉइंट सेवेंथ है, पर ये जो सारे पॉइंट्स हैं ना, सारे नंबर वन पे ही हैं, मतलब सारे इक्वली इंपॉर्टेंट है। और ये वाला भी, और ये वाला पॉइंट है कि हस्बैंड का ख्याल रखना है। आप चाहे जॉइंट फैमिली में रह रहे हैं, चाहे न्यूक्लियर फैमिली में रह रहे हैं, हस्बैंड का ख्याल रखना आपकी प्राथमिकता होनी चाहिए, प्रायोरिटी होनी चाहिए। आप कुछ भी काम कर रहे हैं उनके लिए आपको अवेलेबल रहना है, और जब भी बात करनी है बहुत रिस्पेक्टफुली बात करनी है, उनकी फीलिंग्स की रिस्पेक्ट करनी है, उनको समझना है, उनके साथ टाइम स्पेंड करना है, उनके साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करना है। मतलब इस तरह से कर देना है कि उनको लगे कि इसके बिना तो मैं कुछ कर ही नहीं पाऊंगा। मतलब हर एक छोटी मोटी चीज़ का अपने हस्बैंड का इतना ख्याल रखना है, इतना ख्याल रखना है कि आप उनकी ज़रूरत बन जाएं। वो ये बोले कि इसके बिना तो मैं एक पल भी नहीं रह सकता, मतलब इसको सब पता है, इतना पता है कि इतना तो मुझे भी नहीं पता। उनका दिल जीत लेना है, उनका मन जीत लेना है और विश्वास बनाए रखना है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है इस ज़िंदगी में विश्वास। एक बार ये टूट गया ना फिर बहुत मुश्किल हो जाएगी, इसलिए इसको कभी मत तोड़ने देना। कभी भी कोई बात होती है, कोई कोई मान लीजिए कोई बात हो गई तो खुल के बात कीजिए, क्लियर बात कीजिए, पर झूठ नहीं बोलना, गलत नहीं बोलना। उनकी कोई भी बात अच्छी लगती है उसको अप्रिशिएट करना है कि आपकी ये बात ना बहुत अच्छी लगती है। और कई बार जैसे डिफरेंट ओपिनियन हो गए, नहीं बात बनी, नहीं समझ आ रहा, क्लियर नहीं हो रहा, मतलब आपस में थोड़ी बहुत कहा सुनी हो गई, तो उसी समय क्लियर कर लेना चाहिए। मतलब बात को बढ़ाना नहीं चाहिए कि बात बढ़ जाए, बहुत बढ़ जाए। ये जो होती है ना छोटी छोटी बातें, इससे जो बातें तो बहुत छोटी छोटी होती हैं, पर ये जो रिश्ता होता है ना, ये जो बहुत बड़ा रिश्ता होता है, ये कमज़ोर पड़ना शुरू हो जाता है।
इसलिए बहुत ज़रूरी है बहुत समझ के और साथ के साथ क्लियर करना। और कई बार क्या होता है कि जैसे जॉइंट फैमिली में रह रहे हैं, मदर इन लॉ ने कुछ बोल दिया तो हस्बैंड को टोन शिकायती की, देखो उन्होंने ऐसे बोल दिया, मतलब ऐसे झगड़े के टोन में उनसे शिकायत कर रहे हैं। तो इस तरह से ना बोल के सीधा ये बोलें कि आज ऐसी बात हुई है, आप एडवाइस करो, एडवाइस करो कि मुझे क्या करना चाहिए, आप गाइड करो कि मैं ऐसे में कैसे रिएक्ट करूं, उन्होंने आज मुझे ऐसे कहा, ये ये बात हुई थी। ये नहीं होना चाहिए कि अपने पेरेंट्स को बता रहे हैं या अपने फ्रेंड सर्कल में बता रहे हैं। घर की बात चार दीवारी में रहे बहुत अच्छा रहता है। घर में सुलटाइए। देखिए किस घर में झगड़े नहीं होते। जब आप पेरेंट्स के घर में थे क्या वहाँ झगड़े नहीं होते थे? क्या वहाँ की बातें भी सबको बताते थे आप? तो थोड़ा सा संयम रखिए, पेशेंस रखिए और इधर उधर की बातें करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप बहुत बहुत अच्छी बहू बन सकती हैं अगर स्टार्टिंग से ही ये कुछ स्टेप्स अपना लेंगी ना, देख लीजिए कि कितना फ़र्क पड़ जाएगा। अगर हम सम्मान देंगे तभी तो हमें मिलेगा, हम जो देते हैं ना वही लौट के आता है, वही मिलता है। इसलिए कोशिश हमें यही करनी चाहिए कि हम सबसे बहुत आराम से, कूलली, पोलाइटली, रिस्पेक्टफुली बात करें। देखिए समझदार हम तब नहीं होते जब हम बड़े हो जाते हैं या बड़ी बड़ी बातें करने लगते हैं। समझदार हम तब बनते हैं जब छोटी छोटी बातों को समझने लगते हैं। वो समझनी है, फिर देखिएगा ज़िंदगी कितनी खुशहाल बन जाएगी। वैसे हस्बैंड वाइफ रिलेशनशिप पर बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई है, उनका प्लेलिस्ट मैं नीचे दे रही हूँ, वो भी आप ज़रूर देखिएगा। वैसे जैसे ये वीडियो तो ये है कि बहू जब ससुराल में आती है तो किस तरह से रहे। बहुत जल्द इस बारे में भी वीडियो बनाऊंगी कि जब एक बहू ससुराल में आती है पहली बार तो इन लॉज कैसे डील करें उसके साथ। वैसे आप बताइए आप क्या सोचते हैं इस बारे में, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब वाला चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा और इसमें जो एक बेल का बटन है वो भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको लग रहा है कि हाँ किसी और के काम भी आ सकती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक, बाय।